हेलो बच्चों, कैसे हो? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल RSP ROHAN Sir Physics के अंदर। और आप लोग तो जानते ही हो कि हमने जो है एक न्यू सीरीज यहाँ पर, एक न्यू बैच हमने यहाँ पे अपने यूट्यूब चैनल पे स्टार्ट किया है और वो बैच जो है दैट इज़ विश्वास बैच। और इस विश्वास बैच के अंदर हम जो है फिजिक्स की सीरीज जो कि हम स्टार्ट भी कर ही चुके हैं और हमने जो है इसके अंदर 11th का फिजिक्स और 12th का फिजिक्स कवर करना है और अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू और अपना पॉइंट ऑफ टारगेट जो रहेगा वो रहेगा आपका 2024 का नीट का जो है सिलेक्शन। तो हमें आपका सिलेक्शन कराना है, तो आप हमसे जो है पूरे विश्वास के साथ जुड़िएगा और आपका हम जो है पूरा विश्वास ही दिलाते हैं कि आप लोग जो है इस विश्वास बैच के साथ विश्वास से जुड़ करके और पूरे विश्वास के साथ अपना नीट का जो है सिलेक्शन ले ही लोगे। तो फिजिक्स के साथ जुड़िएगा। और आज का जो हम चैप्टर जो नया स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है KINEMATICS। तो जल्दी से अपने दोस्तों को भी बताइएगा और इससे जुड़िएगा आपका विश्वास बैच KINEMATICS के साथ। तो आज जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है आप लोगों का KINEMATICS। KINEMATICS क्या है? KINEMATICS जो है वो दो वर्ड से बना है, एक तो है अपना काइना और एक है मैटिक्स। इस चैप्टर के अंदर बेसिक जो है हमको मोशन की कैलकुलेशन करना है। मोशन कैलकुलेशन, काइना का मतलब मोशन और मैटिक्स का मतलब उसकी मैथ्स यानी कि उसका कैलकुलेशन। हम इस चैप्टर के अंदर motion in one dimension, two dimension, three dimensions पढ़ेंगे। लेकिन इसके अंदर हम जो पढ़ेंगे ना कि मोशन तो हो रही है, लेकिन मोशन के पीछे का कारण क्या है, उसके पीछे का जो रीजन होता है, उसके पीछे का जो कारण होता है वो होता है फोर्स किसी भी ऑब्जेक्ट पे अप्लाई करना। लेकिन हम यहाँ पर जो पढ़ेंगे उसको रीजन को तो पढ़ेंगे ही नहीं, लेकिन मोशन के अंदर क्या-क्या टर्म्स यूज हो रही हैं, मोशन को किस तरीके से डिफाइन किया जा रहा है, हमें तो केवल वही समझना है। जैसे हम बात भी करें तो मोशन के अंदर जो हो रहा होगा कि यदि किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करना है, यानी कि अपनी पोजीशन को चेंज करना है, जैसे आप नाइन्थ क्लास में पढ़ते थे कि एक ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है with respect to the time, that is called the motion. तो उस मोशन के अंदर क्या है, डिस्टेंस होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है, स्पीड कुछ होता है, वेलोसिटी कुछ होता है, एक्सेलरेशन कुछ होता है। तो ये बेसिक टर्म्स जो हैं हमें इस KINEMATICS के अंदर समझना है। बट फोर्स की बात नहीं करेंगे क्योंकि मोशन का जो रीजन है फोर्स है, और वो हम KINEMATICS के अंदर नहीं करते हैं, हम उसको डायनामिक्स के अंदर समझेंगे। जब मोशन की डायनामिक्स के बारे में बात करेंगे कि मोशन जो हुई है उसके पीछे का बेसिक रीजन जो फोर्स है, जो न्यूटन ने जो लॉ दिए थे, Newton first law, Newton second law, Newton third law, हम उसको समझेंगे। लेकिन इसके अंदर तो हमें बेसिक अपना डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन ही समझना है बेसिक जो है।
तो सबसे पहले हम जो है इस मोशन को डिफाइन करने के लिए जो टर्म यूज करेंगे वो है frame of reference. जैसे हम मोशन के बारे में थोड़ा डिफाइन भी करें तो मोशन क्या है? मोशन का मतलब होता है कि when an object change its position with respect to the time is called motion. अब मोशन को ना डिफाइन करने के लिए, उसको समझने के लिए कुछ रेस्पॉन्सिबल फैक्टर्स हैं, कुछ एसेंशियल फैक्टर्स हैं। जैसे कि सबसे पहले मैं आपको बताऊं frame of reference. Frame of reference में आपको प्रॉब्लम है, यदि frame of reference आपको समझ नहीं आएगा तो आप मोशन के KINEMATICS को कभी नहीं समझ पाओगे। Frame of reference के बिना तो मोशन को समझा ही नहीं जा सकता है। मोशन को समझने के लिए frame of reference, ऑब्जर्वर और ऑब्जर्वर ने जो ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है उसको देखना कब स्टार्ट किया, ऑब्जेक्ट जिसको देख रहा है, ऑब्जेक्ट जो है जिसको ऑब्जर्वर देख रहा है उसकी पोजीशन क्या है, उनको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, वो सब कुछ frame of reference में आता है। और जब हमें ये frame of reference समझ आ जाता है तभी हमें समझ में आता है कि मोशन के अंदर एक्चुअली क्या हो रहा है। तो सबसे पहले समझेंगे frame of reference को। Frame of reference क्या है? जैसे कि मोशन को समझने के लिए सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट, वो ऑब्जेक्ट की पोजीशन क्या है, उस ऑब्जेक्ट की पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम कुछ कोऑर्डिनेट एक्सिस का यूज करते हैं, जिसको हम लोग बोले तो एक्स एक्सिस, जैसे आप जानते भी हो, वाई एक्सिस है, जेड एक्सिस है। तो हम किस तरीके से किसी भी ऑब्जेक्ट की, अ, पोजीशन को रिप्रेजेंट करते हैं तो कोऑर्डिनेट एक्सिस की हेल्प लेते हैं। तो जैसे मान के चलिएगा कि भाई हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है और वो ऑब्जेक्ट ए पॉइंट पे है। अब इसकी पोजीशन को कैसे रिप्रेजेंट करें? तो इसकी पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए अपन लोगों के पास कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है। जैसे मान के चलिएगा कि हमारे पास एक कोऑर्डिनेट सिस्टम था जिसके अंदर यहाँ एक्स एक्सिस था, यहाँ वाई एक्सिस था और यहाँ जेड एक्सिस था। तो इस ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है ओरिजिन से क्या है, तो ओरिजिन से जो इसका दूरी बनेगा, इसका जो बीच का जो डिफरेंस बनेगा, उसको हम यहाँ कहते हैं आर वेक्टर, और इस आर वेक्टर को हम रिप्रेजेंट करते हैं, this is called position vector. यानी कि किसी भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन को आपने कोऑर्डिनेट एक्सिस की हेल्प से रिप्रेजेंट किया और ओरिजिन से कितना डिफरेंस है उसका, भाई यहां से ओरिजिन ओ और ये हो गया ए, तो ओ से लेकर के ए तक का कितना ये लेंथ है, कितना ये डिस्टेंस है, कितना ये डिफरेंस है, इसी को ही हम पोजीशन वेक्टर कहते हैं। अब इस ऑब्जेक्ट की पोजीशन को आप लोग रिप्रेजेंट कर सकते हो, मान के चलिएगा कि यदि ये किसी स्पेस के अंदर, अ, जो है मूव कर रहा था, या फिर किसी लाइन के अंदर मूव कर रहा था, या फिर किसी भी इस, जो है एक सरफेस यानी कि प्लेन के अंदर मूव कर रहा था।
तो यदि यहाँ पर ये किसी स्पेस के अंदर यानी कि थ्री डायमेंशन के अंदर यदि मूव करे तो हम इसकी पोजीशन को यहाँ रिप्रेजेंट करेंगे कि इसके पास एक्स एक्सिस में भी कुछ लेंथ है, तो हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे एक्स आई कैप वेक्टर, भाई एक्स एक्सिस आई कैप से रिप्रेजेंट करोगे, वेक्टर आप जानते हो। उसके बाद Y axis Y J cap, उसके बाद यदि जेड एक्सिस में भी कुछ इसका जो है पार्ट है तो वो क्या हो जाएगा, जेड के कैप। तो हम इसकी पोजीशन को रिप्रेजेंट करेंगे किससे, X I cap Y J cap plus Z K cap. अब देखिएगा ये जो कोऑर्डिनेट सिस्टम मैंने जो यूज किया, यदि मान के चलिएगा कि आपने किसी भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन को एक ही एक्सिस पे रिप्रेजेंट कर दिया, यानी कि मान के चलिएगा यहाँ से कोई ऑब्जेक्ट चला और वो एक्स एक्सिस के अलोंग जा रहा है और यहाँ पे इस पॉइंट पर जाकर के रुक गया है, तो वो क्या रहा है, वो एक लाइन के रेस्पेक्ट में चल रहा है। यानी कि इसकी पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए मुझे केवल एक्स एक्सिस की ही नीड है, मुझे ना तो वाई एक्सिस की नीड है ना ही मुझे जेड एक्सिस की नीड है, मुझे केवल एक्स एक्सिस की नीड है। तो जब कोई भी ऑब्जेक्ट एक ही लाइन में चलता है इन वन लाइन ओनली, और उसको रिप्रेजेंट करने के लिए, उसकी पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको केवल एक ही एक्सिस की जरूरत है, तो हम उसको कहते हैं बच्चा पार्टी वन डायमेंशनल मोशन। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वन डायमेंशनल मोशन। अब मान लीजिएगा कि भैया इस बोर्ड के अंदर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है, जैसे मान के चलिएगा कि यहाँ से जो है वो ऐसे चला गया है, यहाँ पहुँच गया है, तो अब इस पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए मुझे ये एक्सिस भी चाहिएगा और मुझे जो है ये एक्सिस भी चाहिएगा। तो यानी कि इस ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है वो अपना वाई एक्सिस पे भी कुछ है और वही अपना जो है एक्स एक्सिस पे भी कुछ है। तो इसकी पोजीशन को मैं रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे क्या यूज करूँगा, एक्स आई कैप को भी यूज करूँगा और वाई जे कैप को भी यूज करूँगा। यानी कि यदि कोई भी ऑब्जेक्ट सरफेस पे चल रहा है, यानी कि प्लेन के अंदर चल रहा है, और यदि प्लेन के अंदर चल रहा है तो इसका मतलब क्या है कि अपने को, अपन को जो है दो एक्सिस का नीड पड़ गया। यानी कि इस तरीके की मोशन को हम लोग कहेंगे this is two dimensional motion. यानी कि एग्जाम्पल के तौर पे आप बोले तो भैया कोई सरफेस के अंदर चल रहा है, यानी कि प्लेन के अंदर मोशन कर रहा है, ठीक है। अब मान लीजिए भैया थ्री डी क्या है, थ्री डी का मतलब है ना तो लाइन पे चल रहा है, ना ही जो है अपना, अ, किसी सरफेस या प-, प्लेन के अंदर चल रहा है, बल्कि वो किसी स्पेस के अंदर चल रहा है। अब स्पेस के अंदर चलने का मतलब क्या है, थ्री डायमेंशनल, यानी कि उसकी पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए अपन को एक्स एक्सिस भी चाहिएगा, वाई एक्सिस भी चाहिएगा और जेड एक्सिस भी चाहिएगा। तो इस तरीके के लिए जब हम यूज करते हैं थ्री कोऑर्डिनेट एक्सिस को, तो हम उसको क्या कहते हैं, हम उसको कहते हैं थ्री डायमेंशनल मोशन। यानी कि ऑब्जेक्ट यदि स्पेस के अंदर मूव करे तो स्पेस के अंदर के मूव करने के लिए उसके मोशन को हम लोग क्या बोलेंगे बच्चा पार्टी, थ्री डायमेंशनल मोशन।
अब देखो हमने पोजीशन को रिप्रेजेंट कर दिया, पोजीशन को रिप्रेजेंट कर दिया। अरे भैया इसको देखने वाला भी तो कोई चाहिएगा। अरे इसको देख कौन रहा है, ये चल रहा है, ये भाग रहा है, ये दौड़ रहा है, तो इसको कोई देख भी तो रहा होगा। अब इसको कौन देखेगा? अब अपने आप को कोई देखना चाहता है, अरे इसको कोई दूसरा ही तो ना आदमी देखेगा। तो जब इसको कोई देखेगा दूसरा आदमी या दूसरा पर्सन, जिसको हम लोग फिजिक्स में ऑब्जर्वर बोलते हैं, तो वो जो ऑब्जर्वर देखेगा तभी तो ना पता चलेगा कि ये ऑब्जेक्ट चल रहा है। क्या पता उस, अरे खुद अपने आप में मस्त है, उसको नहीं पता हम चल रहा है, सो रहा है, क्या कर रहा है। तो अरे भैया कोई ऑब्जर्वर भी तो चाहिएगा जो इसको देखेगा कि भैया चल रहा है, सो रहा है, क्या कर रहा है। तो अपने को अब ऑब्जर्वर चाहिए। देखो पोजीशन तो रिप्रेजेंट कर दिया कोऑर्डिनेट एक्सिस की हेल्प से, ठीक है, कोऑर्डिनेट एक्सिस की हेल्प से। अब कोऑर्डिनेट एक्सिस की हेल्प से हमने इसको रिप्रेजेंट कर दिया, हमने ऑब्जर्वर भी ले लिया। अब यार देखो ऑब्जर्वर का थोड़ा सा अपना अलग से सीन है। अब ऑब्जर्वर क्या चाहता है, भैया हम तुम्हारी मोशन को तभी रिप्रेजेंट कर पाएगा जब, जब हम तुमको देखना स्टार्ट करेगा। अब मान लीजिएगा कि भाई, आ, आपके सामने से कार गुजर गई, अब वो कार पीछे से कहाँ से आ रही है आपको क्या पता। अरे आपके सामने से जब गुजरी, आपने घड़ी, यदि घड़ी है तो आपने घड़ी को देखा, अरे सर ग्यारह बज रहा है, तो ग्यारह बजे आपने देखा, तो जिस टाइम पे आपने देखा उस टाइम पे आपको नोट करना है कि इस ऑब्जेक्ट ने मोशन किया है, यानी कि ऑब्जर्वर ने कब से देखना स्टार्ट किया, इस पे डिपेंड करेगा ऑब्जेक्ट का मोशन। तो यानी कि पोजीशन, ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर के साथ साथ ऑब्जर्वर ने देखना स्टार्ट कब किया, ठीक है, ऑब्जर्वर ने देखना स्टार्ट कब किया, तो इन तीन फैक्टर पर डिपेंड करेगा किसी भी ऑब्जेक्ट की मोशन। तो मोशन को समझने के लिए ये आपको जरूर पता होना चाहिए पोजीशन, ऑब्जर्वर एंड ऑब्जर्वर ने कब उसको देखना स्टार्ट किया। तो इन तीनों का जो ग्रुप जो है, इन तीनों को मिलाकर के जो सिस्टम बनता है उसी को ही हम कहते हैं frame of reference, frame of reference, ठीक है, frame of reference. तो आपने देखना स्टार्ट किया, ऑब्जर्वर ने देखना स्टार्ट किया, तभी तो पता चलेगा, ठीक है। तो इतना नोट करिएगा आप लोग, उसके बाद फिर स्टार्ट कराते हैं आगे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को। ओके, हो गया।
ओके, तो I hope कि आप लोगों को ये जो frame of reference है उसको समझने में बहुत मजा आया होगा। और frame of reference यदि आपको क्लियर तो आपको KINEMATICS के अंदर कोई नहीं रोक सकता, आपको न्यूमेरिकल्स लगाने से कोई नहीं रोक सकता। देखिएगा बहुत इजी इजी क्वेश्चंस जो हैं इसके अंदर होते हैं KINEMATICS के अंदर, कोई बहुत हार्ड आप लोगों को क्वेश्चन नहीं लगाना है, लेकिन कंसेप्ट को समझना बहुत अच्छी तरीके से। देखिएगा बच्चा पार्टी, तो अब हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले कि भाई ये जो मोशन हो रही है, ये मोशन क्या एक ही टाइम पे कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है, मूव कर रहा है, हम ये भी कह सकते हैं कि नहीं वो मूव नहीं कर रहा है, वो तो रेस्ट पोजीशन पे है। क्यों नहीं कह सकते? अभी मैंने आप लोगों को बताया कि भाई ऑब्जेक्ट की मोशन को डिफाइन करने के लिए ना ऑब्जर्वर बहुत जरूरी है, और रेफरेंस, frame of reference समझ रहे हैं इतना कि भाई पोजीशन क्या है ऑब्जेक्ट की, कोऑर्डिनेट एक्सिस, ऑब्जर्वर कौन है, उसको कौन देख रहा है, और ऑब्जर्वर ने उसको देखना कब स्टार्ट किया। अब मैं आप लोगों से कह रहा हूं कि ये जो मोशन जो है ना, मोशन किसी भी ऑब्जेक्ट की motion is a relative term, ये एक रिलेटिव टर्म होती है, रिलेटिव टर्म। अब ये रिलेटिव टर्म कैसे है, रिलेटिव टर्म किसके साथ है? ये रिलेटिव टर्म है किसके साथ? ये रिलेटिव टर्म है बच्चा पार्टी रेस्ट के साथ। अब यानी कि भाई कोई भी ऑब्जेक्ट है, यदि वो रे-, जो है क्या वो एक ही टाइम पे रेस्ट में भी हो सकता है और मोशन में भी हो सकता है? यस, बिल्कुल हो सकता है। देखिए जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि मान लीजिएगा कि आप तीन लोग हो, एक ए, एक बी और एक सी। अब ए, बी और सी, अब ए और बी जो है वो तो एक कार में है, वो कार में है, ठीक है, ये अपना एक कार हो गया बॉक्स, अब अपने पास तो है नहीं भैया कार, अब तो ये तो बॉक्स ही बनाना पड़ेगा। तो ए और बी एक कार के अंदर है और उनका एक दोस्त है और वो ग्राउंड पे खड़ा हुआ है यहाँ, कितना मस्त है देखो, ये अपना मस्त ग्राउंड पे खड़ा हुआ है। अब ये ग्राउंड पे खड़ा हुआ है, ग्राउंड पे खड़ा होने का मतलब क्या भैया, ये तो रुका हुआ है, यानी कि ये तो रेस्ट पे है। अब ये कार जो है वो चल रही है, ये मूव कर रही है और ये सामने की डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक है। अब ये सामने की डायरेक्शन में जो मूव कर रही है, तो मैंने आपसे पूछा फोर ए, ए के लिए फोर ए बी किसमें है, रेस्ट में है या मोशन में है, रेस्ट में है या मूव कर रहा है? तो ए के लिए, क्योंकि भाई दोनों कार में है, कार एक साथ चल रही है, भाई कार तो चल रही है, तो ए भी कार में है, बी भी कार में है, तो, तो बी को, सॉरी ए को क्या लगेगा कि भाई बी तो रेस्ट में मेरे साथ तो बैठा हुआ है, ये तो चल ही नहीं रहा है, क्योंकि कार चल रही है ना, कार के अंदर बैठे हुए हैं ए और बी, तो भाई ए को क्या लगेगा, बी तो रेस्ट में है, लेकिन यदि मैं आप लोगों से पूछूं कि भाई ये जो थर्ड पर्सन जो है, जो ग्राउंड पे खड़ा है सी, तो सी के लिए फॉर सी ये बी किसमें है? भाई सी के लिए, क्योंकि सी तो खुद रेस्ट पे है, वो ग्राउंड पे चल रहा है, ग्राउंड पे खड़ा हुआ है, तो इसका मतलब भाई कार चल रही है तो सी के लिए बी किसमें हो गया? सी के लिए बी मोशन में हो गया। इसका मतलब क्या हो गया कि भाई एक ही जो है पर्सन था कौन, बी, और वो एक ही टाइम पर रेस्ट में है, मोशन में है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ऑब्जर्वर अलग-अलग है। मैंने आपको बताया था कि frame of reference की हेल्प से ही तो हम समझते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट की मोशन को। और देखिएगा कि यहाँ जब मैं ग्राउंड वाले frame of reference की बात कर रहा हूँ जिसपे पर्सन सी है, उसके लिए तो बी मोशन में है, तो frame of reference अलग हो गया, ग्राउंड वाला हो गया। लेकिन जब मैंने आपसे कहा कि भाई ए के लिए, क्योंकि ए तो कार में ही है और ए खुद भी चल रहा है, बी भी चल रहा है, तो ए को लगेगा कि बी तो चल ही नहीं रहा है। तो यहाँ पे ये खेल जो आ रहा है ये किसकी वजह से आ रहा है? ये आ रहा है frame of reference की वजह से। इसलिए मैंने तो आपसे बोला था कि भैया frame of reference यदि आपको नहीं समझ आ रहा है तो फिर आप मोशन को नहीं समझ पाओगे। तो इसी वजह से जो आप लोगों का जो मोशन है वो एक रिलेटिव टर्म है। किसके साथ रिलेटिव टर्म है? रेस्ट के साथ रिलेटिव टर्म है। तो आज के लिए केवल इतना ही, और नेक्स्ट लेक्चर वीडियो के अंदर हम जल्दी ही मिलेंगे, और नेक्स्ट लेक्चर वीडियो के अंदर हम स्टार्ट करेंगे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट और उसके कुछ बेहतरीन न्यूमेरिकल्स हम लोग लगाएँगे। Thank you, जब तक के लिए बाय बाय, जल्दी ही मिलेंगे। Thank you.